हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel high education zone में। मैं हूं राज। दोस्तों, जैसे कि आज आरपीएफ का टू फरवरी को एग्ज़ाम था और तीनों शिफ्टों के एग्ज़ाम जो है दोस्तों हो चुके हैं। सारे क्वेश्चन तो दोस्तों हम नहीं जोड़ पाए हैं, लेकिन काफ़ी क्वेश्चन हमने जो है अपडेट किए हैं। और दोस्तों क्वेश्चन देखने के बाद जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिया है वो खुद ही बता देंगे कि ये क्वेश्चन पूछे गए थे या नहीं। तो सौ परसेंट दोस्तों हमारी तरफ से यही क्वेश्चन एग्ज़ाम के अंदर पूछे गए थे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम बर्बाद किए शुरू करते हैं इन क्वेश्चनों से। आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो ज़रूर कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन के जरिए आरपीएफ एग्जाम से रिलेटेड वीडियो मिलती रहे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो पहले क्वेश्चन के बारे में दोस्तों डिस्कस करते हैं, मसालों की रानी किसे कहा जाता है? तो ये दोस्तों इलायची को मसालों की रानी कहा जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है हमारा, गुप्त वंश का संस्थापक कौन थे? गुप्त वंश की बात करें दोस्तों तो वंश, गुप्त वंश से रिलेटेड हर एक वंश से रिलेटेड क्वेश्चन हर एक शिफ्ट के अंदर दोस्तों पूछा जा रहा है। तो ये गुप्त वंश का पूछा गया था तो श्रीगुप्त इसका जो है हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, मसालों की रानी इलायची हो ही चुकी है। किस पादप को पुष्प सबसे बड़ा होता है? तो रेफेलिसिया का जो पादप है दोस्तों पुष्प है वो सबसे बड़ा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है हमारा, किस राज्य में पंचायती राज संस्था नहीं है? पंचायती राज संस्था की दोस्तों हम बात कर रहे हैं, किसमें नहीं है? तो ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका दोस्तों आंसर जैसे कि दिख रहा है नागालैंड हो जाएगा इसका। और किस पदार्थ के संचय से मांसपेशी में थकावट पैदा होती है? तो लैक्टिक अम्ल दोस्तों, लैक्टिक अम्ल का मैंने पहली शिफ्ट में ही क्वेश्चन बता दिया था। तो ये दोस्तों नागालैंड है, नागालैंड की जो राजकीय भाषा है वो भी दोस्तों अलग है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है हमारा, X Y X minus Y equal to और एक्स वाई इक्वल टू चौबीस है, तो इसका दोस्तों मान निकालना था, तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन हमारा बावन था, ठीक है, जो है इसका दिया हुआ था। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। एलसीएम एक सौ बारह कोमा बहत्तर और नब्बे का दोस्तों एलसीएम हमें निकालना था, तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन हमारा ये हो ही जाएगा पचास चालीस जो था इसका जो है राइट ऑप्शन था। एक दोस्तों ये रीजनिंग का क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसके अंदर दोस्तों इनका जो है गैप देख के इनका जो है अंडर रूट करना था। ये 18 और 12 का दोस्तों जैसे 6 हो गया और 6 को 6 से गुना करेंगे तो 36 दोस्तों सेम है, इनका 4 है। और इसका दोस्तों जो रहेगा हमारा उन्नीस और सोलह का, तो उन्नीस और सोलह का गैप दोस्तों हमारा हो जाएगा तीन का, और तीन का अगर हम करेंगे तो वो आ जाएगा दोस्तों नौ। तो यही क्वेश्चन इसके अंदर दोस्तों पूछा गया था रीजनिंग से रिलेटेड। किसी वृत्त के अंदर बने वर्ग की भुजा A under root two unit है, वृत्त की परिधि का मान ज्ञात करें। इसका दोस्तों मैथ की स्पेशल वीडियो के अंदर ये क्वेश्चन हम जरूर करवाएंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन, आठ सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंदर बने वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करें, तो दोस्तों एक सौ अट्ठाईस आ जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान सरकार पंचायती राज दल का निर्माण किस अध्यक्षता में किया? तो ये सादिक अली की अध्यक्षता में दोस्तों राजस्थान सरकार द्वारा पंचायती राज दल का निर्माण किया गया था।
विद्युत प्रतिरोध किसमें मापा जाता है? तो विद्युत प्रतिरोध दोस्तों ओम में मापा जाता है और विद्युत वोल्टेज को वोल्ट में दोस्तों, और हमारा एम्पेयर जो होता है करंट को एम्पेयर में मापा जाता है। तो ये दोस्तों क्वेश्चन तीनों के तीनों यूनिट्स बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछी जाती हैं, जरूर अच्छे से कवर कर लें। Next question, W W T P का फुल फॉर्म क्या है? तो what waste water treatment plant दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू टी पी का फुल फॉर्म है। ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है फुल फॉर्म से रिलेटेड। फ्रियोन का रासायनिक फार्मूला क्या है? तो फ्रियोन का दोस्तों C F two C L two जो है इसका रासायनिक फार्मूला है। ये भी क्वेश्चन साइंस से जो है पूछा गया। फार्मूले दोस्तों लगभग सारे जरूर याद करें क्योंकि फार्मूलों से रिलेटेड क्वेश्चन काफ़ी पूछे जा रहे हैं। अल्फा और बीटा किरणों की खोज किसने की? तो रदरफोर्ड ने की थी दोस्तों, ठीक है। अल्फा और बीटा किरणों की खोज और प्रोटॉन की भी दोस्तों रदरफोर्ड ने ही की थी। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था ये भी साइंस का। अल्जीमर रोग से मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो मस्तिष्क होता है दोस्तों दोस्तों अल्जीमर रोग से मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? मस्तिष्क। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ये एक क्रिया का जो पूछा गया था, ये कौन सी क्रिया है? तो ये दोस्तों रोग योगात्मक क्रिया है। कौन सी है ये दोस्तों? योगात्मक क्रिया है। साइंस से रिलेटेड अच्छे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। एन ए ओ एच सूत्र वाले रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम है, तो ये दोस्तों है हमारा कास्टिक सोडा। ये भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। साइंस दोस्तों हमारी लगभग वीडियो से सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, तो 50 प्लस एनसीईआरटी साइंस की वीडियो हमने अपलोड कर दी है, वो नहीं देखी है तो दोस्तों जरूर देख लें। ये मिरर इमेज में दोस्तों फैल्कॉन को क्या लिखा जाएगा, तो वो दोस्तों पूछा गया था, तो इसको दोस्तों उल्टा शो करना था, यहाँ सिंपल क्वेश्चन था। वाटर इमेज के अंदर दोस्तों रोज़ पूछा गया था, तो रोज़ को दोस्तों यहाँ मिरर लगा के उल्टा देखना था, तो आप आसानी से इसको कर सकते थे। ठीक क्वेश्चन थे। इम्परफेक्ट पुस्तक के लेखक कौन है? पुस्तक दोस्तों एक पूछी गई है, संजय मांजरेकर द्वारा लिखी हुई है दोस्तों इम्परफेक्ट। काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये भी। करंट अफेयर से रिलेटेड ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आ रहे, एक या दो क्वेश्चन करंट अफेयर से दिए जा रहे हैं हर एक शिफ्ट के अंदर, तो करंट अफेयर को आपको ज़्यादा सीरियसली नहीं लेना है। आरपीएफ एग्जाम के अंदर दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि बाकी के क्वेश्चन हम आसानी से कर सकते हैं, जैसे हमने एक दो शिफ्ट के एग्जाम देख लिए तो उसके हिसाब से ही बाकी की शिफ्टों के अंदर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। हिमा दास किस खेल से संबंधित है? तो ये दोस्तों एथलीट हो ही जाएगा, सिंपल क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडोनेशिया में आयो, आयोजित ए सी आई पेरो खेलों में 2018 में जो है भारत ने कितने पदक जीते? तो 72 पदक भारत ने जीते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवंबर 2018 को विश्व भर में किस दिवस के रूप में मनाया गया? तो दोस्तों वर्ल्ड काइंडनेस डे के रूप में जो है नवंबर 2018 को विश्व भर में मनाया गया। ये एक दो क्वेश्चन दोस्तों दिए गए थे। भारतीय नागरिकता कितने तरीकों से खोई जा खोई जा सकती है? ये खोई जा सकती है दोस्तों, तो तीन तरीकों से भारतीय नागरिकता जो है वो खोई जाती खोई जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है हमारा, किस वर्ष भारतीय संविधान में नागरिकों का प्रावधान लागू हो गए थे? तो उन्नीस सौ उनचास के अंदर दोस्तों ये लागू हो गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किस कमीशन की सिफारिश पर पंजाब और हरियाणा राज्य बनाए गए? तो ये दोस्तों शाह कमीशन के द्वारा बनाए गए थे। तो इसका दोस्तों फजल अली जो रिपोर्ट पेश की गई थी इसके हिसाब से बनाए गए थे। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंटरेस्टिंग इसके अंदर पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा है, कौन सा अनुच्छेद जो है संसद को नए राज्य बनाने और मौजूदा राज्यों को क्षेत्र को बदलाने की शक्ति देता है? तो अनुच्छेद तीन हो जाएगा दोस्तों। ये भी काफ़ी अनुच्छेद से रिलेटेड क्वेश्चन दोस्तों बहुत पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की संविधान सभा की स्थापना किस साल हुई थी? तो ये दोस्तों उन्नीस सौ छियालीस हो जाएगा। ये भी एक टाइप से सिंपल ही क्वेश्चन है, ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किस अनुच्छेद के तहत भारत के राष्ट्रीय राष्ट्रपति वित्तीय आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं? तो अनुच्छेद 360 के तहत जो है वो घोषणा की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है हमारा, भारत का मूल संविधान किसके द्वारा जो है हस्तालिखित है? तो प्रेम बिहारी नारायण द्वारा ये भारत का मूल संविधान जो है वो हस्तलिखित है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, यश चोपड़ा मेमोरियल पुरस्कार 2018 के जो है पूछे गए हैं, तो ये हमारा आशा भोसले हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वॉलीबॉल ग्राउंड को दोस्तों कोर्ट कहते हैं, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा गया था। और यश चोपड़ा चोपड़ा मेमोरियल पुरस्कार दोस्तों आशा भोसले को दिया गया था, वॉलीबॉल ग्राउंड को कोर्ट कहते हैं। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश जो था वो कहाँ दिया था? तो ये दोस्तों सारनाथ में दिया था। ये भी क्वेश्चन काफ़ी ओल्ड टाइप जीके से पूछा गया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों है हमारा, भारत का लोहा मानव किसे कहा जाता है? तो वल्लभ भाई पटेल को भारत का लोह पुरुष जो है वो कहा जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, राष्ट्रपति अपना इस्तीफा किसे देता है? तो उपराष्ट्रपति को देता है। तो ये भी क्वेश्चन दोस्तों जो है पॉलिटिकल साइंस से काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, थोड़े ठीक ठाक लेवल के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। सूर्य से सबसे ज़्यादा दूर कौन सा ग्रह है? तो दोस्तों नेपच्यून हो ही जाएगा इसका। तो ये दोस्तों आज के हमारे आल शिफ्ट के क्वेश्चन थे जो आज के एग्जाम में पूछे गए। जिन्होंने एग्जाम दिया है वो कमेंट जरूर करके बताएंगे ये क्वेश्चन ही पूछे गए थे, ताकि सबका कन्फर्म भी हो सके। कैसी लगी वीडियो दोस्तों एक छोटा सा लाइक जरूर करें, और आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो जरूर कर लें, जिससे आपको नए नए टॉपिक पर वीडियो मिलती रहे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार।